तो सभी भाइयों को नमस्कार। आज जो मैं बात करने वाला हूं वो है बकरों का वजन कैसे बढ़ाएं। bakripalan में अक्सर इस चीज को रहता है कि हम ऐसी कौन सी डाइट दें जिससे हमारा बकरा हैवी वेट तैयार हो, हर महीने 4-5 केजी वजन प्राप्त करे, गेन करे। यदि इससे कम वजन का गेन करता है तो फिर बकरा साल भर में तैयार नहीं होता है, या त्योहार का समय है, 2-3 महीने आपके पास बाकी हैं, बकरीद आने वाली है, तो आप कौन सी डाइट देंगे जिससे आपके बकरे का अच्छा वजन प्राप्त कर ले। तो एक बहुत ही पुराना नुस्खा है, आप गूगल में सर्च करेंगे तो आसानी से मिल जाएगा, बहुत बेहतरीन काम करता है। लेकिन जो भी नए bakri पालक भाई लोग जुड़े हुए हैं उसके बारे में नहीं जानते हैं तो वो सारी चीज़ डिटेल से बताऊंगा, प्लस 1 2 3 चीज़ें और बताऊंगा। देसी तरीके में आप क्या कर सकते हो, कैसे बकरे का वजन गेन कर सकते हो। लेकिन इसके वजन बढ़ाने के साथ साथ आपको 2-4 पॉइंट और जानना होगा। सबसे पहला पॉइंट आपको ब्रीड। यदि आप छोटी नस्ल की bakri पाल रहे हैं, आपके यहाँ छोटी नस्ल की bakri पाली जाती है, तो वो कितना वजन, ब्रीड का हमको पता होना चाहिए कि ब्रीड मैक्सिमम कितना वजन गेन करती है। यदि हम ब्लैक बंगाल पाल रहे हैं और उसका मैक्सिमम वजन जो बकरे हैं उनका 30 केजी जाता है, तो हम 30 के 40 केजी तक ले जा सकते हैं, ना कि वो 70 केजी जाएगा। इस चीज को ध्यान में रखना चाहिए। यदि हम बड़ी ब्रीड के बकरे तैयार कर रहे हैं तो उनका वजन जो है 70 केजी, 80 केजी, 100 केजी जाएगा। जो बकरे 100-100, 150-150 केजी प्लस पहुंचाते हैं तो आप भी ये समझ लीजिए क्या वो नेचुरल डाइट से पहुंचाए जा सकते हैं या नहीं। यहां पर अपना माइंड यूज कीजिएगा। वो जो बकरे होते हैं मोस्टली लोग स्टेरॉइड वगैरह यूज करते हैं, बिल्कुल क्लियर चीज है। यदि 100 प्लस बकरा जा रहा है, उसकी डाइट ऐसी दी जा रही है, तो वहां पर कहीं ना कहीं स्टेरॉइड यूज किए गए हैं जिसकी वजह से वो उतना वेट पहुंचा है। नहीं तो जो कॉमन ब्रीड का जो है कि जैसे जमुना पारी हो गया, आपका मैक्सिमम कितना जाता है 70 केजी 80 केजी तक बकरा जाता है, तो 70 से आप 100 तक ले जा सकते हो, ना कि वो 200 जाएगा। यदि 150 पहुंच रहा है तो क्या है, कहीं ना कहीं स्टेरॉइड यूज किए गए हैं। आज यहां जो मैं आपको बताऊंगा वो नेचुरल तरीका बताऊंगा, नेचुरल डाइट दे के आप कैसे वजन को बढ़ा सकते हैं। तो देखिए, सबसे पहले मैंने जैसा बताया ब्रीड का रोल रहता है, दूसरा क्या रहता है आप समय से कीड़े की दवा देते हैं कि नहीं, तो डीवार्मिंग वगैरह आप ये चीज़ समझते होंगे, यदि bakripalan कर रहे हैं तो समय से कीड़े की दवा देते होंगे। साथ में कैल्शियम वगैरह या फास्फोरस वगैरह, मिनरल मिक्सचर वगैरह, ये सारी चीज़ आप चला रहे होंगे। ये सारी चीज़ आपको देना देना है, समय से देना है यदि वजन अच्छा लेना है। अब यहाँ पे हम डाइट की बात कर लेते हैं कि बकरों को हम खिलाएंगे क्या। तो यहाँ पे जो मैं डाइट की बात कर रहा हूँ वो है 3 केजी 3 महीने से ऊपर के बकरे, 3 महीने के ऊपर के आपको लेना क्या क्या है। सबसे पहले आपको लेना है गेहूं, जौ, मक्का, बाजरा। कितना लेना है? 2 केजी। 2 केजी। हम 2-2 केजी इसलिए ले रहे हैं ताकि आसानी से ये डाइट जो है आपकी 15-20 दिन या महीने भर में ख़त्म हो जाए। इसको बना के बहुत दिनों तक स्टोर नहीं करना है। यदि ज़्यादा क्वांटिटी में हम इसको बना के स्टोर कर लेंगे तो क्या होगा, ख़राब हो जाएगी। गुड़ 1 केजी, नमक 100 ग्राम, हल्दी 50 ग्राम, सफ़ेद तिल 100 ग्राम। यहाँ पे एक चीज़ छूट गई है, सोयाबीन आपको 2 केजी लेना है। इतनी चीज़ें आपको लेनी है। एक बार मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ। आपको लेना है गेहूँ, जौ, बाजरा, मक्का, ये 3-4 तरीके के आप ग्रेन्स ले सकते हो, 2-2 केजी के क्वांटिटी में ले सकते हैं। यहाँ पे क्या करना है, हमको सोयाबीन जो है उसको रोस्ट कर लेना है, यानी भून लेना है। इसको क्या करना है, भून लेना है। बहुत पुराना नुस्खा है ये, आपको गूगल पे मिल जाएगा। सारी चीज़ें, वो चीज़ें आपको करनी करनी है। कौन सी, डिवार्मिंग समय से करना है, ब्रीड आप देख लोगे, यदि आपका बकरा अच्छा वजन पकड़ रहा है, अच्छा है तो अच्छी ब्रीड का है तो ये डाइट आपको चला सकते हैं, या छोटी ब्रीड का भी है तो वो भी वजन जो है पकड़ेगा, लेकिन वो 5 किलो 6 किलो नहीं पकड़ेगा, 3 किलो 4 किलो तक महीने का वजन पकड़ सकता है इस डाइट पे।
क्या करना है, सोयाबीन को आपको रोस्ट कर लेना है, भून लेना है। इसके बाद जितने ग्रेन्स हैं, यहां से जितने ग्रेन्स हैं इसको क्या करना है, मोटा दर्रा बनवा लेना है। मोटा दर्रा, बिल्कुल बारीक आटे जैसा इसको नहीं पीसना है, इसका दर्रा यूज करोगे। दर्रा बनाने के बाद आपको क्या करना है, 3 महीने के ऊपर के बकरे को आप 150 ग्राम लेना है। इसके बाद इसमें क्या लेंगे, 150 ग्राम ये आपने ले लिया। इसके बाद लीवर टॉनिक आपको लेना है, लीवर टॉनिक 5 से 10 ml। पहली चीज लीवर टॉनिक आपने ले लिया 5 से 10 ml। तीसरी चीज क्या लेना है, कैल्शियम। कैल्शियम आपको लेना है 15 से 20 ml। इसको क्या करना है, एक हेलो हेलो
सर प्रणाम।
प्रणाम, बताएं गोविंद जी,
जी बोल रहा है कि एक बकरिया है, वो तीन घंटा से बच्चा दे रही है, दे नहीं पा रही है, कुछ निकल नहीं रहा है, सिर्फ पानी वानी ये सब निकल रहा है।
ये बताओ बच्चे का मुंह दिख रहा है कि नहीं?
मुँह लोग पता है ना, नहीं दिख रहा है।
मुंह कुछ भी नहीं दिख रहा है, पानी की थैली फूट गई है, ये बताओ।
जी ना। हाँ, पानी की थैली फूट गई। हाँ,
इसके बाद बकरी बैठी है कि खड़ी है?
बैठी है अभी,
जोर लगाती है नहीं लगाती है?
जोड़ लगाती है।
कितनी देर से जोर लगा रही है?
अब समझे ना, 3-4 घंटा हो ही गया होगा।
नहीं नहीं, 3-4 घंटे। देखो ब्याने की प्रोसेस 3-4 घंटे पहले वो चालू कर देती है, लेकिन बैठ के वो जो जोर ब्याने का जो जोर होता है वो लगा रही है कि नहीं?
लगा रही है, अभी लगा रही है।
अभी लगाना चालू किया, वो कितनी देर से लगाना चालू किया है?
लगाना तो समझिए कि अभी फिर लगा रही है, पहले 1 घंटा पहले लगा रही थी जोड़।
1 घंटे पहले। अभी लो जोर लगाना चालू की है तो 15-20 मिनट वेट करो, ठीक?
जी
15-20 मिनट में अभी जो है ब्याह जाएगी। है यदि बैठ के जोर लगा रही तो 15-20 मिनट में ब्याह जाएगी, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है?
जी जी ठीक ठीक है, जोड़ लगा रही है अभी।
हाँ अभी ब्याह जाएगी, और नहीं तो फिर अभी 20-25 मिनट बाद मेरे पास फ़ोन कर लेना, अभी ब्याह जाएगी, परेशान ना हो, ठीक है?
इसको क्या करना है, 150 ग्राम आप ले लोगे दर्रा जो है, एक तसला भगौना जो भी है आप उसमें ले लेना है। 5 से 10 ml liver tonic. अब लीवर टॉनिक यदि ब्रूटोन यूज करते हो तो 5 से 10 ml use करना है, यदि 52 यूज करते हो तो आपको क्या करना है, लगभग 15 से 20 ml use करना है। कैल्शियम आप 15 से 20 ml उसी में अच्छी तरह से मिला लेंगे। मिलाने के बाद ये आपको चीज़ें मिला के नहीं रखनी है, जैसे गुड़ 1 kg मिलाना है तो ये आपको मिला के उसमें नहीं रखोगे। नमक आप चाहो तो मिला के रख सकते हो, नहीं नमक भी नहीं रखना है। हल्दी भी आपको अलग रखना है, सफ़ेद तिल इसमें चाहो तो मिला सकते हो। बाकी ये 3 चीज़ें आप अलग रखोगे, गुड़, नमक, हल्दी, और इसको भी रखना चाहो तो अलग रख सकते हो या मिला सकते हो। आपको क्या करना है, एक एक चुटकी लगभग लेना है हल्दी, और ये थोड़ा सा गुड़ लेना है, नमक लेना है। एक चुटकी नमक ले लिया, एक चुटकी हल्दी ले लिया और थोड़ा सा गुड़ ले लिया। अच्छी तरह से मिला लोगे, लड्डू टाइप का बना लोगे, या लड्डू टाइप का नहीं बनता है तो ऐसे ही भुरभुरा टाइप का यदि बन जाता है तो सुबह खाली पेट, इस चीज का ध्यान रखना, सुबह खाली पेट कितना देना है, 150 ग्राम। यदि बड़ा बकरा है तो 300 ग्राम, ठीक है, 150 से 300 ग्राम के बीच में 3 महीने के ऊपर के ही बकरों को ये देना है। 150 ग्राम आप एकदम से पहली बार देंगे तो पूरा एकदम से 150 ग्राम नहीं देंगे, 50 ग्राम से चालू करेंगे, धीरे धीरे उसको बढ़ाएंगे। यदि एकदम से दे दोगे तो क्या हो जाएगा, पेट में पानी भर जाएगा या दस्त लग जाएंगे। तो इसलिए धीरे धीरे बढ़ाना है। सुबह 150 ग्राम देना है और शाम को भी 150 ग्राम देना है। इस तरह से करेंगे तो आपके बकरे का वजन 3 से 4 kg, बड़ी ब्रीड का बकरा है तो बढ़ने लगेगा। लेकिन जैसा मैंने बताया, समय से डिवार्मिंग करनी है, समय से आपको बीच बीच में इसमें मल्टीविटामिन वगैरह भी चलाने हैं। अब कहेंगे विमल भाई कैल्शियम में भी तो मल्टीविटामिन आता है, तो हम अलग से मल्टीविटामिन क्यों दें, या फिर जो मिनरल मिक्सचर आता है उसमें भी मल्टीविटामिन या मिनरल्स वगैरह रहते हैं, तो फिर हम अलग से चीज़ें क्यों दें। तो देखिए, यदि आपको एक्स्ट्रा चीज़ें चाहिए, एक्स्ट्रा गेन चाहिए, तो ये एक्स्ट्रा चीज़ें थोड़ी देनी होंगी। तो ये थोड़ा सा आप बीच बीच में दे सकते हैं। अब ये लीवर टॉनिक और कैल्शियम आप 10 से 15 दिन मिलाएंगे, 10 से 15 दिन मिलाएंगे, या फिर नज़दीक है, त्यौहार नज़दीक है, जैसे बकरीद नज़दीक आने वाली है, तो कंटिन्यू भी चला सकते हैं। यानी यदि बकरे आपके बेचने लायक हो गए हैं, 2-4 महीने में बेचने वाले हो, 2, 4, 5, 6 महीने का समय ही आपके पास बचा है, तो फिर कंटिन्यू भी ये चीज़ें दे सकते हो। क्या? लीवर टॉनिक और कैल्शियम। यदि आपके पास 3 महीने का अभी प्लस ही हुआ है बकरा, धीरे धीरे बढ़ा रहे हो, तो फिर क्या करना है कि आपको ये 10 दिन चलाना है, 10 दिन के बाद रोक देना है, दाना आप कंटिन्यू चलाएंगे।
हेलो हेलो, ये हो गया आपका पहला तरीका, ठीक है। इस तरीके के अलावा <clears throat> कुछ और तरीके हैं जिससे बकरों का वजन बढ़ाया जा सकता है। अगला तरीका क्या है? <clears throat> यदि आप लोग भी मेंबरशिप नहीं लिए हो तो जुड़ सकते हो, आप लोग देख सकते हो कंटिन्यू फोन आते हैं, हेल्प मैं करता रहता हूँ। हेलो हेलो हेलो, हाँ बताएं भाई।
हेलो। हेलो।
हाँ जी, हेलो, आवाज़ नहीं आ रही क्या मेरी?
सर नमस्ते।
नमस्ते, बताएं।
अरे सर हमारी कल से एक बकरी है, ब्याने वाली है 2-4 दिन में, वो दस्त करने लगी है, कुछ ज्यादा खा ली।
दाना ज़्यादा खिला दिए होगे।
नहीं दाना तो नहीं सर, यार दाना नहीं देते थे, वही भूसा सानी बना के दिए थे। और गेहूं धुले गए थे तो गेहूं धुले गए थे तो उसकी गठरी निकलती है ना।
हाँ, अरे उसी में दाना रहता है कि ठुरी निकलती है तो उसमें छोटा छोटा दाना रहता नहीं है जब धुला जाता है, वही खिला दिए हो ज़्यादा उसको,
हाँ तो सर वो कर रही है, आवाज कुछ खा नहीं रही।
कुछ खा नहीं रहे, उसके पेट में पानी बोल रहा होगा, देखना लेफ्ट साइड में उसको तुम खाने वाला सोडा जो है दिन में 3-4 बार देते रहो, 10 से 15 ग्राम, ठीक है।
नहीं नहीं सर, वो तो कल दे दिए था तो खैर पेट मतलब पेट खाली हो गया उसका, लेकिन वो कुछ खा नहीं थी, कुछ जैसे रखे हैं कुछ खाने के लिए दिए हैं, खाती नहीं कुछ, अब कुछ खा नहीं रही सर।
पेट में पानी बोल रहा है नहीं बोल रहा है?
नहीं वो तो कल दे दिए था सर, कल की बात है, लेकिन
अरे कल की बात तो है, आज ये बताओ पेट में पानी तो नहीं बोल रहा है?
जी नहीं पेट बिल्कुल खाली हो गया है।
कुछ भी नहीं खा रही, पत्ता पकड़ी है कि नहीं पकड़ी है कल से?
हाँ, नहीं शाम को तो दिए नहीं थे खाना कुछ है, लेकिन सुबह दिए थे, अभी दिए रहे तो नहीं कुछ खा रहे।
कुछ पत्ता वगैरह पकड़ा के देखो, पत्ता और उसको थोड़ा सा डाइजीन पिलाओ 15 ml, human की जो डाइजीन आती है, काला नमक डाल के, ठीक है।
नहीं पता कौन था वो बता कल।
मेरे पास व्हाट्सएप कर देना, बता दूंगा उसे, ठीक है। तो ये समस्याएं अक्सर bakripalan में लगी रहती हैं और यदि आपको जानकारी नहीं है तो ये निश्चित रहता है कि आपका नुकसान होगा। तो ऐसे आदमी से जुड़ जाओ जो ऑलरेडी काम कर रहा है, उसके बारे में बेटर पता है, तो कुछ ना कुछ आपको सलाह दे देगा। और मेरी फीस जो है वो भी बहुत अधिक नहीं है, सिर्फ 500 रुपया लेता हूँ, साल का लेता हूँ, ठीक है। अभी ट्रेनिंग का नया बैच चलने जा रहा है 5 अप्रैल से, उसमें बहुत बेहतरीन जानकारी मिलेगी। 1000 रुपया फीस है, आपका पैसा वेस्ट नहीं जाएगा, बिल्कुल क्लियर चीज़ है। और महीने डेढ़ महीने तक क्लासें रहती हैं। आगे जो मैं आपको बताने जा रहा था ये हो गया आपका पहला तरीका। दूसरा तरीका आप क्या कर सकते हो, आप ले सकते हो इसमें सफ़ेद मूसली का पाउडर 3 से 5 ग्राम, सफ़ेद मूसली का पाउडर 3 से 5 ग्राम। और क्या करना है आपको, यही लेना है सोयाबीन रोस्टेड, ठीक है, 50 से 100 ग्राम भुनी हुई है, रोस्टेड भुनी हुई पीस लेना है। इसको क्या करना है, पाउडर है बनवा लेना है। सफ़ेद मूसली पाउडर 3 से 5 ग्राम और सोयाबीन पाउडर बनवा लेना है, ठीक है, 50 से 100 ग्राम। अब ये देना कैसे है, इसको सानी में मिला के देना है आपको, इस चीज़ का ध्यान रखना है, ऐसे नहीं खिलाना है। गेहूं के भूसे की आप थोड़ी सी सानी बनाओगे, थोड़ा सा भूसा इतना, यदि कोई बकरा है तो उसमें थोड़ा सा भूसा की आप सानी बढ़िया बनाओगे और उसमें 50 से 100 ग्राम मिलाओगे सोयाबीन जो भुनी हुई है, उसका पाउडर बनवा लेना है। पाउडर बना के 50 से 100 ग्राम, ये 30 से 50 केजी के बकरों में यूज करना है, 30 केजी प्लस बकरों में यूज करना है, इतना जो ये मैंने बताया है। यदि इससे कम का है, 20 केजी के आसपास है, तो थोड़ी सी क्वांटिटी इसकी कम कर सकते हो, आधी कर सकते हो। ये आप मिला के दोगे, इससे जो है आपके बकरे का वजन जो है बढ़ने लगेगा, बालों में चमक आ जाएगी। ये नेचुरल तरीके हैं जो मैं बता रहा हूँ। अब विमल भाई ये मत कहना कि ये 150 केजी के बकरे हमको पहुंचाने हैं तो क्या इस डाइट पे पहुंचा देंगे। वजन बढ़ेगा, ये दोगे तो वजन 100% बढ़ेगा, लेकिन ब्रीड के हिसाब से ही बढ़ेगा। यदि आपकी ब्रीड, जैसा मैंने बताया 70 केजी उनका बकरा जाता है ब्रीड, चूंकि हर ब्रीड का अलग अलग रहता है, 70 केजी जाता है तो आप ये दे के, इस तरह की डाइट दे के 100 केजी तक ले जा सकते हो, लेकिन 200 केजी नहीं जाएगा। हाँ, वीडियो चाहे जो कोई बना दे कि 150 केजी का बकरा तैयार करो, 200 का तैयार करो, 300 का तैयार करो, उनकी डाइट अलग रहती है। यदि वो चीज़ें भी सीखनी है कि क्या देते हैं तो यहाँ पे मैं ओपन नहीं कर रहा हूँ, ट्रेनिंग के बैच में जुड़ सकते हो, वहाँ पे बहुत डिटेल से बता दूंगा कि कैसे 150-150 केजी बकरे जाते हैं। लेकिन उसके लिए ब्रीड भी आपको होनी चाहिए। अब जो 150 केजी बकरा जाता है उसका सिलेक्शन कैसे होता है, सबसे पहले तो यही चीज़ समझ लो। ये देखा जाता है कि कौन सा बकरा हर महीने ज़्यादा वजन पकड़ रहा है। हमको 50 बकरे लेने होते हैं। जो 100-100 केजी प्लस के बकरे तैयार करते हैं वो क्या करते हैं, 50 बकरों पे रिसर्च करते हैं। 50 बकरे उन्होंने लिए, 50 में हर महीने देख रहे हैं कौन से बकरों में वजन बढ़ रहा है। हर 2-3 महीने बाद छांटते चले जाते हैं। जिन बकरों का सबसे कम वजन बढ़ा 10 बकरे हटा दिए, कितने बचे अगले महीने? 40। यानी 3 महीने से ऊपर के बकरों में वो इस तरह के छांटने की प्रोसेस चालू करते हैं। जो 10 सबसे कम वजन किए थे उनको हटा दिया, 5वें महीने जो 10 कम वजन किए थे उनको हटा दिया। इसके बाद फिर आगे महीने में देखा तो जो 10 कम वजन किए थे उनको हटा दिया। इसके बाद क्या करते हैं, 4-5 प्योर जो 18 से 20 महीने में जो आता है निकल के वजन जो बढ़ रहा होता है वो बकरे रखते हैं, उनमें से तैयार करते हैं 5-10 बकरे। 50 बकरों में सिलेक्शन करते हैं, तब वो जाके 10-5 बकरे वहां तक पहुंचते हैं। और आपका क्या रहता है, फार्म है, हर बकरे का वजन 100 केजी पहुंच जाए। विमल भाई ऐसा तरीका बता दो हमारा बकरा 100 केजी का तैयार हो जाए। जो नया नया फार्म करता है ना वो ये चीज़ें ज़्यादा पूछता है। तो सभी बकरों का वजन 100 केजी नहीं पहुंचता, ये चीज दिमाग में बिठा लो। सभी बकरे आपके पास 50 बकरे हैं तो 50 बराबर वेट गेन नहीं करेंगे, उसमें कुछ कुपोषित हो जाएंगे। तो यहाँ पे हमको क्या लेना होता है, प्योर क्वालिटी लेनी होती है, कौन सा बकरा अच्छा वजन पकड़ रहा है। ऐसे लोग काम करते हैं जो 100 केजी के प्लस पहुंचाते हैं। और प्लस क्या रहता है, उसके साथ साथ दवाएं भी कुछ यूज करते हैं, जैसा मैंने आपको बताया। अगला एक तरीका और आपको बता देता हूं वजन बढ़ाने का। एक छोटी कटोरी गेहूं का दलिया लेना है। जिन बकरियों <clears throat> ये बकरियों को भी दे सकते हो, यदि बकरियों का वजन नहीं बढ़ता है, बहुत दुबली बनी रहती है, तो क्या कर सकते हो, एक छोटी कटोरी, ये सब गूगल में मिल जाएगा, आप लोग सर्च करोगे तो, ठीक है। बहुत पुराने नुस्खा है ये। गेहूं का दर्रा लेना है, ठीक है, जिसको दलिया भी बोलते हैं। इसको क्या करना है, 50 ग्राम गुड़ उबाल लेना है। 50 ग्राम गुड़ डाल के कितना पानी लोगे, 3 लीटर, 2 से 3 लीटर पानी में एक कटोरी ले लेना दरिया, यानी 150-200 ग्राम, ठीक है। जब उबालोगे तो 400-500 ग्राम पहुंच जाएगी। उसको क्या करना है, 50 ग्राम उसमें गुड़ डाल लेना है, उबाल लेना है। उबालने के बाद ये कब उबालोगे, शाम को उबालना है। कब उबालोगे, शाम को।
उबाल के रख दोगे। अब खिलाना कब है? सुबह खिलाना है, सुबह खाली पेट ये आप खिलाओगे, महीने दो महीने बाद रिजल्ट देखोगे। एक तरीका ये हो गया। एक और बहुत बेहतरीन तरीका है, आपको क्या करना है, गेहूं और मक्के का आटा लेना है। क्या लेना है? गेहूं प्लस मक्का का आटा। क्या करना है, दो ठो रोटी बनानी है मोटी मोटी बढ़िया। उसमें क्या करना है, थोड़ा सा नमक डालना है और थोड़ा सा सरसों का तेल डालना है, बढ़िया चुपड़ना है और सुबह खाली पेट बकरों को खिलाना है। कब खिलाओगे? मक्के के आटे की मोटी रोटी, मोटी दो रोटी बनाओगे, सरसों का तेल चुपड़ोगे, सरसों का तेल और नमक उसमें लगा के सुबह रोज खाली पेट देना है, आप रिजल्ट देखोगे। जो कहते हो विमल भाई हमारे बकरे के पेट नहीं ऊपर की तरफ उठ रहे हैं, तो ये इतना देने से रिजल्ट मिलेगा। लेकिन जैसा मैंने सारी चीज़ें बताई आपको, हाँ, कि सब 100 kg नहीं पहुंचेंगे, क्लियर चीज़ है, ठीक है। इस तरह से सब 100 kg पहुंच जाएं तो फार्म में जितने बकरे रहते हैं सबका वजन 100 kg ही होएगा, जो भी जितने लोग फार्म कर रहे हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ता है, सिलेक्शन करना पड़ता है। जैसे मैंने बकरों का सिलेक्शन आपको बताया। लिखना चाहो लिख लो, इनमें से कोई भी तरीके आप यूज कर सकते हो। ये तरीका यूज कर सकते हो, यदि ज़्यादा बकरे हैं आपको ये तरीका यूज करना है। एक दो बकरों को खिलाते हो तो मक्का ये रोटी वोटी खिला सकते हो, क्योंकि आपके पास 30 बकरे हैं तो 30 तो रोटी थोड़ी बनाने बैठोगे, हाँ, वहाँ पे ये तरीके यूज करना है। बकरे आपके पास एक दो तैयार कर रहे हो तो ये तरीका भी यूज कर सकते हो। बकरियां आपकी वजन नहीं पकड़ रही हैं, बहुत दुबली पतली हैं, बच्चा देने के बाद दुबली हो गई हैं, बहुत ऐसा रहता है। गेहूं का दलिया यूज कर सकते हो, उसमें थोड़ा सा गुड़ डाल के रात में उबाल दो, सुबह खिलाओ। ये तरीका मैंने ऑलरेडी पहले भी बता चुका हूँ, तो ये कर सकते हो। ट्रेनिंग का बैच जैसे मैंने बताया 5 अप्रैल से नया बैच चलने जा रहा है, गारंटी देता हूँ जो भी लोग मुझसे जुड़े हैं इस ट्रेनिंग के बैच में, जो जुड़े रहे हैं, जिन्होंने ट्रेनिंग ली है, 100% सेटिस्फाई है। हाँ, कोई ये नहीं कह सकता विमल भाई हमको सीखने को नहीं मिला, बस आए हो ऐसे बस हवाबाजी कर दी, थोड़ा इधर बताया थोड़ा उधर बताया, बहुत डीपली बताया है। और साथ में बैक सपोर्ट करता ही करता हूँ, 1 साल तक करता हूँ। और यदि सिर्फ मेंबरशिप लेना चाहते हो तो सिर्फ 500 रुपया फीस है, ट्रेनिंग लेना है तो 1000 रुपया फीस है।
जो आपको बेटर लगे ले सकते हो, और गारंटी इस चीज़ की आपकी पैसा वेस्ट नहीं जाएगा, मुझसे कुछ ना कुछ लेके जाओगे। तो चलता हूँ, बस इतनी जानकारी देनी थी। मिलूंगा अगले वीडियो में, तब तक आप सभी लोगों से विदा लेते हैं। Bye bye, have good day, thank you. और जो लोग ट्रेनिंग लिए हैं उनका यदि किसी का फीडबैक देखना चाहते हो, आज सुबह किसने फ़ोन किया था? राम रतन जी ने फ़ोन किया था, bakaron ko Mota karne ka tarika बताओ। अभी इन्हीं के पास पूछते हैं, ट्रेनिंग बैच में जुड़े हुए हैं, इन्हें से पूछते हैं ट्रेनिंग में कुछ सीखे कि नहीं। हाँ, क्योंकि फीडबैक भी बीच बीच में मिलते रहना चाहिए। यहाँ सबसे बड़ा इशू रहता है नेटवर्क का, नेटवर्क नहीं आता है सही से। हेलो हेलो
हाँ हाँ।
हेलो, है नहीं क्या राम रतन जी?
पापा से बात कराते हैं।
कराओ। हेलो,
हेलो,
हाँ नमस्कार राम रतन जी।
हाँ क्या कह रहे हैं?
अरे ये कह रहे ट्रेनिंग सही से लगी कि नहीं, बैच ठीक से गया कि नहीं?
अरे बैच ठीक से गया क्या? बहुत कुछ सीखने को मिला।
अच्छा, आप सुबह फ़ोन किए थे हमारे पास, कह रहे थे bakaron ko Mota karne ka tarika बता दो।
हाँ एक डाल दो आप, बस यही और डाल दो, एक आध दो और क्लास में तो डाल दो। बहुत कुछ सीख लिया आपसे जुड़कर।
ऐसा तो नहीं लगा पैसा वेस्ट चला गया?
अरे पैसा वेस्ट नहीं चला गया, आप बोलो तो और डाल दो पैसे, या मान लो और लगे कहूँ मान लो और क्लास होगी।
कम नहीं लगेंगे, क्लासें और बीच बीच में मिलती रहेंगी। आज ही आपको मैं डाल दूंगा बकरा मोटे करने का तरीका, ठीक है, उसको देख लीजिएगा। हैं, और कुछ और तरीके बता दूंगा, और बेहतरीन तरीके बताऊंगा।
हाँ
हाँ, आपने फ़ोन किया था तो मुझे लगा क्यों ना इस पर वीडियो शूट कर देता हूँ, ठीक है।
हाँ देखो एक बात बता दी। हाँ ये कह रहा है कि पहले आपने एक साल तो कम से कम हमने जब भी जरूरत पड़ी बगैर मेंबरशिप के भी आपसे जरूरत पड़ी तो आपने पूरा इलाज बताया है, इसको ये दो उसको ये दो।
हाँ अच्छा
तो जब हमने मेंबरशिप ले ली, जब से मतलब क्लास ली, जब इससे और बहुत कुछ सीखने के लिए एक एक चीज लिख ली हमने रजिस्टर में आपकी।
अच्छा अच्छा। अब देखो मुझे तो ये जानकारी नहीं है कि आपको मैंने बताया है मेंबरशिप में, क्योंकि रोज़ 100 फ़ोन लगभग आते हैं, मुझे जानकारी नहीं रहती है।
हाँ
आप हाँ
अच्छा नहीं
चलो लाभ होना चाहिए।
नहीं नहीं, बहुत बढ़िया क्लास।
देखो लाभ होता है किसी को तो हमें भी खुशी होती है यार, किसी से पैसा लिया है कम से कम जेन्युइन उसको लाभ मिल रहा है, खुश है सामने वाला, खुश होना चाहिए कि यार हमने कहीं दिया है वेस्ट ना जाए।
नहीं,
हाँ
हम तो बहुत खुश है, थोड़े बहुत नहीं, बहुत खुश है।
और देखो उसमें 138 लोग हैं, किसी ने ये नहीं कहा कि विमल भाई हमको मिला नहीं सीखने को यार, मतलब पर्सनल भी किसी ने नहीं कहा कि विमल भाई यार क्लास, सबने यही कहा कि बेटर गई, बहुत कुछ मिला।
हाँ नहीं, बिल्कुल लाभ ऐसा मिला कि आप जब आपकी क्लासें ली, जब हमारे लिए समझ में आया कि हमारी तो बहुत सी कमी थी bakripalan में, एक नहीं बहुत सी।
और कहीं से लिया था क्या पहले ट्रेनिंग?
नहीं नहीं, कहीं से नहीं लिया था अभी तो अपन तो मैं बता दूं, अच्छे अपनी ये bakri यही अपन लोग
अच्छा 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 अच्छा।
चार bakri है, 8 बच्चे कार्तिक के, 8 अभी के, 20-21 नहीं है अपने पूरे।
हाँ तो 20-21 बार काफ़ी है,
क्या?
20-21 है, धीरे धीरे बढ़ जाएंगे, परेशान ना हो। हैं
हाँ नहीं, 20-21 है, 8 नंग हैंगे हमारे। जब सितंबर की है बच्चे भाई थी सितंबर में 8,
ठीक ठीक ठीक।
5 bakri फिर भी आनी, अभी 10 बच्चे फिर आ गए उनकी।
चलो चलो, जो समस्याएं हैं पूछते रहना, ठीक है।
और हाँ ये और कह रहा है तुमसे,
हाँ
जो उनकी bakri अभी ध्यान है जिनके लिए पेट के कीड़े की दवा कितने दिन बाद दे सकती है?
अरे 15-20 दिन बाद दे देना, जैसे उसका मैल जो है गिरना बंद हो जाए, जो डिस्चार्ज करती है ना गंदा,
हाँ
वो जैसे गिराना बंद कर दे दे देना, या अभी भी कोई समस्या लगे तो कभी भी दे सकते हो, ठीक है, उससे कोई दिक्कत नहीं है।
चलो ठीक है।
ठीक। तो आप लोग देख सकते हो, इन्होंने सुबह फ़ोन किया था वीडियो बनाने के लिए, तो मैंने जो है बना दिया है। आज होली का दिन है, हाँ होली कल थी, यहाँ पे 2 दिन खेला जाता है, तो आज भी यहाँ पे होली हो रही है। तो आप सभी लोगों को होली की भी शुभकामनाएं। चलते हैं, मिलेंगे अगले वीडियो में। Bye bye, have good day, thank you.